दोस्तों renewed laptop यानी Second Hand Laptop अच्छा स्टॉक आया है। आप लोग कमेंट करते रहते हैं कि स्टॉक खत्म हो गया। स्टॉक आता है, मैं वीडियो बनाता हूं, थोड़ा जल्दी किया करें क्योंकि स्टॉक बहुत ही जल्द खत्म होता है, क्योंकि लिमिटेड स्टॉक आते हैं। तो बहुत अच्छा स्टॉक आया हुआ है। अभी जिस laptop के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं ये बिल्कुल भी अपने बजट के हिसाब से बिल्कुल बाय करने लायक है। आप इसको बाय कर सकते हैं। समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि ये सारी वीडियो आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही आती है। आइए दोस्तों हम लोग समझते हैं वन बाई वन करके कि कौन-कौन सा laptop लेने लायक है और क्या है स्टॉक में। सबसे पहले जिनका बजट कम है, बीस हजार के अंदर अंदर है, उनके लिए एचपी का ये laptop बहुत अच्छा हो सकता है। HP ProBook Intel sixth generation का आई फाइव फोर्टीन, ये fourteen inch full H D display के साथ में ये आएगा आपको। आठ जीबी रैम है, दो सौ छप्पन जीबी एस एस डी है और सिक्स जनरेशन का है, लेकिन Windows 11 में अपग्रेड होकर के आ रहा है। थोड़ा सा जुगाड़ करना पड़ता है सिक्स जनरेशन के लिए। एट्थ जनरेशन तक अगर आपका है तो उसमें डायरेक्ट बिल्कुल लीगली तरीके से Windows 11 को आप जो है इंस्टॉल कर पाएंगे, लेकिन उससे नीचे वाले जनरेशन में थोड़ा जुगाड़ करना पड़ता है। लेकिन इसके अंदर बिल्कुल भी आपको अपग्रेड होकर के मिलेगा। ये laptop मार्केट में बहुत बिका हुआ है, बहुत ही सक्सेसफुल laptop है और कहीं ना कहीं ये laptop आपको बिल्कुल कंडीशन में मिल सकता है। तो बिल्कुल आप इसको बाय कर सकते हैं। इस वक्त जो है ये उन्नीस हज़ार छह सौ रुपये में आ रहा है। आठ जीबी रैम, दो सौ छप्पन जीबी एस एस डी के साथ में कहीं ना कहीं काम करने के लिए Windows 11 के साथ में ये laptop ठीक ठाक laptop हो सकता है। तो अगर रिक्वायरमेंट आपकी है नॉर्मल काम करने के लिए, अगर काम की हम बात करें तो एमएस ऑफिस से रिलेटेड सारे काम करेगा। बाकी ऑनलाइन कोई भी काम करना है वो सारे काम कर सकते हैं। कोरल ड्रा, फोटोशॉप सब कुछ चलेगा, बिल्कुल भी लेटेस्ट वर्जन चलेगा। काम करने के लिए बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। नॉर्मल काम करने के लिए ही आप इसको बाय करें। ऐसा नहीं कि आप इसको लेकर के हाई एंड काम के लिए सोच लें तो ऐसा नहीं हो पाएगा। लेकिन इस पर नॉर्मल सभी ऑफिशियल काम या फिर मार्केट में आपका दुकान है उससे रिलेटेड सारे काम आप इस पर कर पाएंगे। इस टाइप के जितने भी laptop हैं इसको बाय कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वो है लेनोवो का थिंकपैड, जो कि बहुत ही बेहतरीन मजबूत laptop में से ये मॉडल होता है, टी फोर सेवेंटी मॉडल। इसके अंदर थंडरबोल्ट थ्री का सपोर्ट आता है। ये एक बहुत ही खास बात है, जिसके अंदर भी थंडरबोल्ट का सपोर्ट होता है वो थोड़े महंगे हो जाते हैं। साथ में ही एच डी एम आई का भी है, यानी कि डायरेक्ट इस laptop से आप दो डिस्प्ले को कनेक्ट कर पाएंगे और दो डिस्प्ले को कनेक्ट करके आप ट्रेडिंग वगैरह का भी काम कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का कोई काम है तो आप इस पर कर पाएंगे। लेकिन इसके अंदर भी प्रोसेसर आपको सिक्स जनरेशन का ही मिल रहा है, आई फाइव का सिक्स जनरेशन, आठ जीबी रैम, दो सौ छप्पन जीबी एस एस डी के साथ में।
और 14 इंच का जो है इसके अंदर आपको स्क्रीन मिल रहा है। Windows 11 अपग्रेडेड ये भी है, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो जो लोग Lenovo ThinkPad के बारे में जानते हैं वो लोग ThinkPad ही बाय करना चाहते हैं, क्योंकि कितना भी पुराना हो जाए इसकी मजबूती कम नहीं होती है, ये जल्दी खराब नहीं होते। बहुत ही सक्सेस मॉडल जो है लेनोवो के ThinkPad रहे हैं। इसके प्राइस की अगर हम बात करें तो बीस हज़ार पाँच सौ रुपये आज के रेट में प्राइस है, जो कि बिल्कुल वर्थ कर रहा है इस मॉडल के हिसाब से। बाकी थंडरबोल्ट 3 के साथ में ये आ रहा है, आप इस पर जो है डॉकिंग स्टेशन लगा करके बहुत सारे पोर्ट्स को ले सकते हैं, उसका आनंद उठा सकते हैं। लेकिन साथ में भर भर के पोर्ट्स इसके अंदर मिल रहा है, अलग से शायद आपको जरूरत भी नहीं पड़ेगी। इसके अलावा नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वो आ जाता है डेल के अंदर। Dell Latitude E चौहत्तर सत्तर मॉडल यानी सेवेंटी फोर सेवेंटी मॉडल, ये भी मॉडल बहुत मार्केट में बिका हुआ है। थोड़ा सा मोटा होता है लेकिन बहुत ही मजबूत ड्यूरेबल laptop है। और ये जो पहला laptop है ये आई फाइव सिक्स जनरेशन का ही है। मैं सेवेंथ और एट्थ के भी बारे में बात करूंगा, वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। सिक्स जनरेशन यानी सिक्सटी थ्री हंड्रेड यू प्रोसेसर के साथ में ये आएगा। इसके अंदर सिक्सटीन जीबी का, सोलह जीबी का रैम लगा हुआ है और दो सौ छप्पन जीबी का एस एस डी लगा हुआ है। 14.1 इंच का स्क्रीन के साथ में ये आएगा। विंडोज 10 प्रो के साथ में ये आ रहा है। Windows 11 में आपको अपग्रेड करना पड़ेगा, या फिर विंडोज 10 प्रो है, बिजनेस लेवल का ये laptop है, अपने आप में बहुत ही पावरफुल laptop रहा है जब भी ये आता था। अभी फिलहाल बहुत अच्छा प्राइस है इसका, बीस हजार पांच सौ रुपए में ये आपको मिल जाएगा, जो कि बिल्कुल आप इसको बाय कर सकते हैं। एच डी एम आई और वी जी ए पोर्ट दोनों साथ में मिलता है। दो मॉनिटर को कनेक्ट करके ट्रेडिंग वगैरह का काम करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। यानी कि कुल मिला जुला करके स्पेसिफिकेशंस वाइज, प्राइस वाइज अच्छा laptop हो सकता है आपके लिए। उसके बाद नेक्स्ट की अगर हम बात करें वो डेल का लैटिट्यूड ही है, चौवन सत्तर मॉडल है ये। ये मॉडल पिछले वाले से थोड़ा सा स्लिम आता है। आई फाइव सिक्स जनरेशन का इसके अंदर भी प्रोसेसर लगा हुआ है, सिक्सटी टू हंड्रेड यू प्रोसेसर है, 14.1 इंच का इसके अंदर भी जो है आपको एच डी डिस्प्ले देखने को मिलेगा। आठ जीबी का रैम, दो सौ छप्पन जीबी एस एस डी इसके अंदर लगी हुई है और विंडोज 10 प्रो के साथ में ये भी आएगा। 1.7 केजी इसका वेट होता है, ये थोड़ा सा लाइट वेट है पिछले वाले मॉडल के अपेक्षा, और इसका प्राइस आठ जीबी के साथ में है, लेकिन बहुत अच्छा प्राइस है। ये अट्ठारह हजार पांच सौ रुपए का आपको मिल जाएगा, जो कि स्पेसिफिकेशन वाइज डेल जैसा ब्रांड, डेल जैसा विश्वास और आपको अच्छे प्राइस में देखने को मिल सकता है, तो इसको भी आप बाय कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट की अगर हम बात करें, ये भी जो है Dell Latitude के अंदर ही है और ये जो मॉडल है चौवन अस्सी है और ये आई फाइव सेवेंथ जनरेशन के साथ में है, सेवेंटी थ्री हंड्रेड यू प्रोसेसर। ये प्रोसेसर कहीं ना कहीं बहुत ही पावरफुल रहा है। आठ जीबी रैम और पांच सौ बारह जीबी एस एस डी के साथ में है, ये एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है। पांच सौ बारह जीबी स्टोरेज मिल जा रहा है आपको, स्टोरेज की भी टेंशन खत्म हो गई। 14.1 इंच का एच डी स्क्रीन इसके अंदर भी है। विंडोज 10 प्रो के साथ में ये आएगा, 11 में आपको अपग्रेड करना पड़ेगा। पांच सौ बारह जीबी एस एस डी, आठ जीबी सेवेंथ जनरेशन का ये है, उसके साथ में आपको मिल रहा है मात्र इक्कीस हजार रुपए में, जो कि बहुत अच्छा प्राइस इसका हो सकता है, चाहें तो आप इसको बाय कर सकते हैं। उसके बाद जो मॉडल है वो डेल के अंदर ही है, Dell Latitude 5490 मॉडल, और ये बहुत अच्छा मॉडल हो सकता है क्योंकि ये आई फाइव एट्थ जनरेशन के साथ में है। सबसे बड़ा इसमें लीगली आप Windows 11 में अपग्रेड कर पाएंगे, कभी भी डायरेक्ट रीइंस्टॉल Windows 11 में बिल्कुल टेंशन फ्री होकर कर पाएंगे, लेकिन Windows 11 में ये अपग्रेड होकर के ऑलरेडी आ रहा है। इसके साथ में सोलह जी बी रैम है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी है। ये बहुत ही पावरफुल laptop हो सकता है अपने आप में। स्टोरेज भी बहुत ही ज़बरदस्त है, सोलह जी बी रैम है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी है, चौदह इंच का स्क्रीन वही है, Windows 11 में अपग्रेड होकर के मिल रहा है। प्राइस की बात करें तो चौबीस हज़ार तीन सौ रुपये अच्छा प्राइस है इसका, बिल्कुल आप बाय कर सकते हैं। एट्थ जनरेशन के प्रोसेसर वाले laptop आज भी मार्केट में फुल फ्लेश में काम कर रहे हैं, सारे काम करेगा, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। कोरल ड्रा, फोटोशॉप चलाएगा, ग्राफिक डिजाइनिंग करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं है। आप इसको बिल्कुल भी अपने बिजनेस के लिए, अपने ऑफिस के लिए, स्टूडेंट हैं आपको चाहिए तो आप बिल्कुल इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से सेकेंड हैंड यानी renewed laptop थे, इनमें से जो भी आपके बजट में फिट बैठता है, आपके काम के हिसाब से फिट बैठता है, उसको बाय कर सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूं, उस पर जाकर के जरूर चेक करें क्योंकि ये प्राइसेस हमेशा ऊपर नीचे होते रहते हैं। जल्दी करें क्योंकि स्टॉक जल्दी ही खत्म हो जाता है। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। और दोस्तों इसके अलावा आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आते रहते हैं कि सस्ते laptop बताइए, दस हज़ार पंद्रह हज़ार के laptop बताइए। तो आज के रेट में लेना ठीक नहीं है क्योंकि कुछ दिनों के बाद जो है Windows 11 चलाना आपको कंपलसरी हो जाएगा और उसके अंदर Windows 11 नहीं इंस्टॉल होंगे, आप परेशान हो जाएंगे। इसीलिए ये जितने भी मैं laptop लेकर के आता हूँ, बहुत ही सिलेक्टेड laptop लेकर के आता हूँ जिसके अंदर Windows 11 को आप चला पाएँ, अगले कुछ सालों तक आप इसको यूज़ कर पाएँ। तो इसलिए लिंक से ही लेना जरूरी है, नहीं तो आप फंस सकते हैं। सेकेंड हैंड renewed laptop के अंदर बहुत ही ज़्यादा धांधली है। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूँ। आपका दिन शुभ हो।